हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे और आपके प्लांट्स भी हेल्दी होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं petunia के बारे में, कैसे हम अपनी petunia से ज़्यादा फ्लावर ले सकते हैं और हमें क्या-क्या इसकी देखभाल करनी चाहिए जिससे क्या हम ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर ले सकें। तो फ्रेंड्स, पूरी जानकारी के लिए बने रहे मेरी वीडियो पे, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो फ्रेंड्स, पहला काम हमें क्या करना है, पहला काम हमें करना है इसके जो पुराने फूल होते हैं उन्हें हमें इस तरह से हटा देना है। और जो ख़राब पत्तियां होती हैं, पीली हो जाती हैं जो पत्तियां, उन्हें हटा देना है। ये पुराने फूल जो होते हैं ये हमारे plant की सारी एनर्जी लेते रहते हैं और जो ये पुरानी पत्तियां होती हैं ये पौधे की एनर्जी लेके इसकी ग्रोथ रोकती हैं। जब ग्रोथ अच्छी नहीं होगी तो plant पे फ्लावरिंग भी अच्छी नहीं होगी। देखिए मेरी इस petunia पे कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और दिखाऊं बर्ड्स, इतनी बर्ड्स हैं इस पर देखिए। और ये मैंने कुल इसे छः इंची के पॉट में लगाया हुआ है। एक plant मेरा ये देखिए petunia का भी इस पर फ्लावरिंग पहले हुई थी, लेकिन अब सर्दियों में इस पर कोई फ्लावरिंग नहीं हुई है। तो इसमें देखें कितनी सारी बर्ड्स आ रही हैं, कितनी कलियां आ रही हैं। मैंने इसे दस इंची के पॉट में लगाया हुआ है, तो देखिए इस अलग ही लुक आ रहा है। तो मैं कहना चाहूँगी आप दूसरा काम क्या करें, अपनी petunia को बड़े पॉट में हमेशा दस इंची या आठ इंची के पॉट में लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होगी। और देखिए इसकी पत्तियां भी देखिए एकदम अलग कितनी बड़ी हैं। और फ्रेंड्स, एक बात मैं और बता दूं आपको, नर्सरी पे हमें तीन तरह की petunia एक तो फ्रेंड्स ये होती है स्टार फ्लावर, एक सिंपल सिंगल कलर फ्लावर होती है, वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैंने वो नहीं ली है। और एक इस तरह से रोज़ी टाइप petunia होती है जो डबल शेड में और सिंगल शेड में आती है। ये मेरी डबल शेडेड है, सिंगल शेड वाली है। तो हमें क्या करना है, सारे ख़राब फूल हटाते रहना है और बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, हल्का हल्का पानी देते रहना है, हल्की नमी बनी रहने देनी है, साफ़ सफाई अच्छे से रखनी है और पुराने फूलों को हटाते रहना है। और फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम fertilizer के बारे में। तो fertilizer हमें क्या देना है, fertilizer हम fertilizer में हम इसे डीएपी भी दे सकते हैं अगर आप केमिकल देना चाहते हैं। मैं तो नहीं देती केमिकल, मैं organic देती हूँ। organic में हमें क्या देना है, सरसों की खली का fertilizer हम इसे दे सकते हैं, बायो एंजाइम दे सकते हैं और आज मैं इन्हें देने वाली हूँ एक यूनिक fertilizer. तो फ्रेंड्स, ये मैं आज इन्हें देने वाली हूँ ये लाल पानी। ये लाल पानी वाले fertilizer की मैं जल्द ही वीडियो बनाने वाली हूँ, इसे कैसे बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसे हम दे देंगे अपने petunia के प्लांट्स में। जैसा कि मैं हर बार आपको बताती हूँ कि मिट्टी सूखी होनी चाहिए, गुड़ाई हुई हुई होनी चाहिए plant की, हमेशा इस बात का ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी वीडियो petunia की इंफॉर्मेशन थोड़ी थोड़ी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को like करें, शेयर करें और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.